दोस्तों, Randhawa terrace garden में आपका स्वागत है। आज हम ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत फूलों से लदा हुआ यह जो पौधा है, इसे यूफोरबिया मिली या क्राउन ऑफ थॉर्न के नाम से जाना जाता है। यह इस पौधे में ढेर सारे कांटे होने के बाद भी लोग इसे बहुत पसंद करते हैं और यह लाल रंग का, गुलाबी, पीला, सफ़ेद ढेर सारे रंगों में यह पौधा आता है। इसमें जो चटक रंगों जो लगते हैं, चटक रंग के जो फूल होते हैं, यह लोगों को बहुत आकर्षित करते हैं। इसलिए लोग इसे अपने घर के प्रवेश द्वार के आसपास में इसे लगाना पसंद करते हैं। और इस पौधे को तेज़ रोशनी बहुत अधिक पसंद होती है। इसे धूप भी पसंद है। आठ से दस से बारह घंटा भी अगर इसे धूप में रख देंगे तो इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बहुत अधिक जब तेज़ गर्मियों के मौसम में जब बहुत तेज़ गर्मी पड़ती है, उस समय इसे आंशिक छाया में रखा जा सकता है। और इसे अगर इंडोर में रखते हैं तो इंडोर में भी यह अगर रोशनी वाली जगह में काफ़ी अच्छे से ग्रो कर जाता है। परंतु इसे इंडोर में रखने से नुकसान भी है, क्योंकि इसमें कांटे होते हैं और अगर इसके तने में कट लग जाएगा तो एक दूध के समान द्रव्य निकलता है, जो बहुत ही अधिक विषैला होता है और जो घर में अगर बच्चे हैं या पालतू जानवर हैं तो उनके लिए भी यह नुकसानदेह हो सकता है। तो इसलिए सावधानी रखनी चाहिए कि इसे अगर इंडोर में रखते हैं तो कुछ अच्छी जगह में ही रखें, या इंडोर में रखना इसे वास्तु के हिसाब से भी नेगेटिव एनर्जी वाला माना जाता है। तो इसलिए इसे अपने बगीचे में देखिए, हमने इसे terrace garden में हमने रखा हुआ है छत में, और यह काफ़ी ढेर सारे फूलों से लदा हुआ है और काफ़ी खूबसूरती देने वाला यह पौधा होता है। अब अगर इसमें प्रोपोगेट करने की बात करेंगे तो इसे प्रोपोगेट करना बहुत ही आसान होता है। इसे बसंत ऋतु के आसपास में इसे अगर तने को कट लगाकर, अगर रूटिंग हार्मोन लगाकर हम प्रोपोगेट कर लेंगे तो यह पंद्रह दिन में के आसपास में इसमें जड़ें आ जाती हैं और यह नया पौधा तैयार हो जाता है। इसमें पानी की बात करेंगे तो पानी बहुत अधिक नहीं देना है। वेल ड्रेन गमला होना चाहिए, मिट्टी में रेत मिलाकर ही मिट्टी तैयार करें और पानी रुके ना जड़ों के पास में, क्योंकि इसमें फंगस बहुत अधिक जल्दी लगता है और यह पौधा सूख जाता है। और अगर खाद की बात करेंगे तो खाद जो सामान्य हम सब पौधों में देते हैं, अगर लिक्विड खाद बना कर दे रहे हैं तो बेहतर होगा, वही खाद इसमें भी दिया जा सकता है और बहुत अधिक खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
इसे कुछ धार्मिक उसमें भी आ, माना जाता है कि जैसे इसके नाम क्राइस्ट थॉर्न के नाम से भी जाना जाता है। जैसे ईसा मसीह को कांटों का ताज पहनाया गया था, यह उस से रिलेटेड भी कुछ इसे लोग मानते हैं। तो कुल मिलाकर यह काफ़ी खूबसूरती बढ़ाने वाला पौधा होता है और अगर आप अपने गार्डन में या छत में या बाहर में प्रवेश द्वार के आसपास में इसे लगाएंगे तो काफ़ी खूबसूरती देता है। बहुत अधिक रख रखाव की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक बार लगा दिया तो सालों साल इसे देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और यह एक तरह का मेडिसिनल पौधा भी है। इसके तने और पत्तियों से बहुत सारी दवाइयाँ भी बनाई जाती हैं, इसलिए यह बहुत ही उपयोगी पौधा होता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपने हमारा यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को देखकर अपनी प्रतिक्रिया दें। धन्यवाद।